उल्टा चश्मा की एक पत्रकार है और इनको भी उल्टा दिखाई देता है। एक बयान सामने आया है बिहार के शिक्षा मंत्री का। उस बयान को मैडम उल्टा सीधा करके पेश कर रही हैं, इसके साथ ही पूरे समाज को भटकाने का काम कर रही हैं। पूरी जानकारी आगे मैं दूंगा आपको। नमस्कार, मेरा नाम है NAVEEN KUMAR NANDAN और आप देख रहे हैं National Dastak। लेकिन एक मनुवादी पत्रकार है जिसका चेहरा बेनकाब हो गया है, नाम है PRAGYA MISHRA। वही PRAGYA MISHRA जो हाथरस पहुंच करके रिपोर्टिंग कर रही थी, एक बच्ची को इंसाफ दिलाने की बात कर रही थी और BAHUJAN समाज ये सोच रहा था वास्तव में उस समाज की पत्रकार PRAGYA MISHRA है, लेकिन PRAGYA MISHRA का असली चेहरा दुनिया के सामने बेनकाब हो गया है और PRAGYA MISHRA BAHUJAN समाज के निशाने पर आ गई हैं। क्योंकि आपको पता होगा बिहार के जो शिक्षा मंत्री हैं प्रोफेसर चंद्रशेखर, उन्होंने बताया रामचरितमानस में क्या कुछ लिखा हुआ है, लेकिन ये मैडम है ब्राह्मण, इनका नाम है PRAGYA MISHRA। इन्हें पहले इनके समाज ने स्वीकार नहीं किया। मैं ऐसा इसलिए कह रहा हूं क्योंकि जब इन्होंने शादी की एक यादव व्यक्ति से, भरत यादव शादी कर ली, तो इनका जो समाज था मिश्रा समाज, उन लोगों ने स्वीकार नहीं किया। ये आ गई BAHUJAN समाज में और कहने लगी मैं तो यादव समाज की बहू बन गई हूं। और इसके साथ ही समाजवादी पार्टी के जो मुखिया हैं अखिलेश यादव, उनके पास जाकर के इन्होंने आशीर्वाद लिया। खैर वो निजी मामला है, लेकिन हम बात कर रहे हैं पत्रकारिता की। मैडम दुहाई देती हैं, बड़ी-बड़ी बातें करती हैं, अपने ही पोस्टर राजधानी लखनऊ की सड़कों पर लगवाती हैं और कहती हैं कि वे BAHUJAN की पत्रकार हैं, यानी 85% लोग जो हैं उनकी बात करती हैं। लेकिन इस वीडियो के आने के बाद पता चल गया है मैडम दरअसल 85% की बात नहीं करती, मैडम करती हैं 10 से 15% की लोगों की बात। और ये एक BAHUJAN मंत्री को नीचा दिखाने की लगातार कोशिश कर रही हैं। अब आप बताइए क्या बुरा बोल दिया था प्रोफेसर चंद्रशेखर ने? चंद्रशेखर ने यही कहा था, नीच जात के लोग शिक्षा ग्रहण करके अगर जहरीला हो जाते हैं, जैसे सांप दूध पीने के बाद जहरीला हो जाता है। और उन्हो-, उन्होंने लाइनों को कोट किया था, ना कि उनका बयान था। ये मैडम आ गई और इसके बाद में वीडियो बना दिया, पूरे समाज को गुमराह करने का काम करने लगी। BAHUJAN समाज, आपको जागरूक होने की जरूरत है और आप पहचानिए वास्तव में आपके मुद्दों को, जो आपकी समस्याएं हैं, कौन से पत्रकार उठा रहे हैं। इसके बाद उस चैनल को देखिए, उस चैनल को फॉलो कीजिए और उल्टा चश्मा, प्रज्ञा का पन्ना जैसे चैनलों का बहिष्कार कीजिए, अनसब्सक्राइब कीजिए, तभी कुछ बेहतर हो पाएगा। और अगर आप वास्तव में BAHUJAN समाज की आवाज को देखना चाहते हैं, BAHUJAN समाज की समस्याओं को देखना चाहते हैं, आपको National Dastak को देखना होगा।
ये मैं नहीं कह रहा हूं, बल्कि बीते कई सालों से लगातार हम लोग यही काम कर रहे हैं। प्रज्ञा मिश्रा, अजीत अंजुम, अभिसार शर्मा, रवीश कुमार, वही रवीश कुमार जो एनडीटीवी में कुछ दिन पहले तक काम किया करते थे, ये लोग कभी जाति पर बात नहीं करते। अगर कहीं कहीं पर मुसलमानों के साथ अत्याचार होगा, हो सकता है वहां पर ये लोग मुसलमान का समर्थन करें, मुसलमान का पक्ष लें, लेकिन ये लोग कभी वैसे खुल करके जातिवाद पर बात नहीं कर सकते, क्योंकि इनका जो सरनेम है, सरनेम ही शुरू होता है शर्मा से, पांडे से, वाजपेयी से, इसीलिए ये लोग BAHUJAN समाज की बात नहीं करते। अगर आप BAHUJAN समाज से हैं और अगर आप कभी ये सोचते हैं कि रवीश कुमार, अभिसार शर्मा, पुण्य प्रसून वाजपेयी, प्रज्ञा मिश्रा आपकी बात करेंगी, तो शायद आप गलतफहमी में हैं। गलतफहमी को आप निकाल दीजिए। ये उलूल जुलूल बयान दे रही प्रज्ञा मिश्रा, कह रही हैं कि बताइए कैसे बना दिया, नमूना है। बताइए जिस शिक्षा मंत्री ने सच को उजागर कर दिया, सच को बाहर ला दिया, उसके बारे में ये ना जाने क्या क्या कह रही हैं। BAHUJAN समाज के लोग इनके चैनल को देखते हैं, इसीलिए जो उन्होंने वीडियो को पोस्ट किया है उसी पर तमाम कमेंट्स आ रहे हैं और प्रज्ञा मिश्रा को कोसने का काम लगातार BAHUJAN समाज के लोगों के द्वारा किया जा रहा है। एक है, इन्होंने लिखा है, शिक्षा मंत्री नहीं मानता क्योंकि ऐसे मंत्री को तो प्रधानमंत्री बनना चाहिए। वहीं रितेश मौर्य नाम के यूजर हैं, वे कमेंट करते हैं, मंत्री जी आप अपने बयान पर डटे रहिए, आपने बिल्कुल सही कहा है, हम आपके साथ हैं। इसके साथ ही तमाम लोग ऐसे हैं जो प्रज्ञा मिश्रा को ज्ञान दे रहे हैं और कह रहे हैं इस चैनल को आप लोग अनसब्सक्राइब कीजिए। और हमारी भी अपील है आप लोगों से, आप लोग ऐसे चैनलों का बहिष्कार कीजिए और ऐसे चैनलों को देखना बंद कर दीजिए। आप आइए National Dastak पर और देखिए, यहाँ पर हम National Dastak की ब्रांडिंग नहीं कर रहे हैं, लेकिन हम आपको सच बता रहे हैं। आप कैसे कल्पना कर सकते हैं कोई मनुवादी पत्रकार, सवर्ण पत्रकार आपकी आवाज को उठाएगा, आपके समाज के साथ खड़ा होगा? हो सकता है किसी लालच में खड़ा हो जाए, लेकिन वैचारिक सहमति उसकी कभी नहीं हो सकती। और आपको पता है National Dastak की जो पूरी टीम है देश के अलग अलग कोनों में जाती है और आपकी आवाज़ को, BAHUJAN समाज की आवाज़ को उठाने की पूरी कोशिश करती है। जातिगत जनगणना पर क्या कभी प्रज्ञा मिश्रा ने बात किया? क्या अजीत अंजुम ने बात किया? क्या अभिसार शर्मा ने बात किया? ये लोग बात नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि इन्हें पता है ये लोग कभी हो सकता मुसलमानों का पक्ष ले ले, लेकिन ये लोग बहुजनों का समर्थन कभी नहीं करते, क्योंकि वैचारिक सहमति इनकी नहीं है। और वहीं आगे कहते हैं कि क्या चंद्रशेखर जी कि मोहब्बत से देश महान बनेगा, ना कि नफरत से।
और वहीं प्रज्ञा मिश्रा कहती हैं कि मैं चौपाई के अर्थ में नहीं जाऊंगी, मुझे ज़्यादा ज्ञान नहीं है। तो मैडम क्यों आप वीडियो बना रही हैं? आप वीडियो ना बनाइए। आपके कुछ लोग हैं जो लोग लखनऊ के सड़कों पर पोस्टर लगा देते हैं, आपको लगता है दुनिया की सबसे महान पत्रकार, दुनिया की सबसे बड़ी पत्रकार आप ही बन गई हैं। लेकिन BAHUJAN समाज अब जागरूक हो रहा है, BAHUJAN समाज समझदार हो रहा है। प्रज्ञा मिश्रा जी, एक एक मैं आपको सलाह दे रहा हूं, फ्री की सलाह है, ले लीजिए। आप जाकर कमेंट्स पढ़िए, आपको शर्म आ जाएगी। आपने धोखा दिया है BAHUJAN समाज को। BAHUJAN समाज को लग रहा था प्रज्ञा मिश्रा उनकी आवाज को बुलंद करती हैं, लेकिन प्रज्ञा मिश्रा उनकी आवाज को बुलंद नहीं कर रही हैं, बल्कि उनको ही नीचा दिखाने का काम लगातार प्रज्ञा मिश्रा के द्वारा किया जाता रहा है। BAHUJAN समाज को लगता था कि प्रज्ञा मिश्रा के जो पति हैं वो भरत यादव हैं, भरत यादव ओबीसी कैटेगरी से हैं, यादव समाज से आते हैं, तो प्रज्ञा मिश्रा बदल जाएंगी, लेकिन प्रज्ञा मिश्रा कभी बदलने वाली नहीं है। प्रज्ञा मिश्रा की सच्चाई ये है कि जहां पर फेसबुक पर, ट्विटर पर, इंस्टाग्राम पर इन्होंने अपना सरनेम तक चेंज नहीं किया। भारत समाचार में काम करती थी और इसके बाद में अपना चैनल इन्होंने खोला, उल्टा चश्मा, प्रज्ञा का पन्ना। अगर आप लोग देखते हैं तो आप लोग अनसब्सक्राइब कीजिए। और इनका जो बयान सामने आया है और उस पर आप लोग क्या राय है, आप लोग जरूर बताइएगा। ये आपको बरगलाने के लिए हाय दैया जैसे प्रोग्राम लाती हैं, प्रज्ञा चाची की चुगली लाती हैं, सिर्फ आपको बरगलाया जाता है। और इस वक्त उपदेश स्पेशलिस्ट बन गई हैं, उपदेश देने का काम आप लोग कर रही हैं। आप लोग अपनी राय जरूर दीजिएगा। धन्यवाद।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।